पिएसी को सरकार के द्वारा आप सब लोग अवगत हैं वो अध्यापक निप्ति के लिए अनुसंसा भेजने के लिए इसका हम लोगों ने पाठेकरम और परिच्छा के संगचना के बारे में अपने वेबसाइट पर प्रदर्शित कर दिया है और मैं समझता हूँ कि इसको लेकर के कुछ संसे आप लोगों के भी मन में होगा और अभियतियों के भी मन में होगा और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी प्रस्न पूछें और उनके बाद अगर कोई संसे है तो मैं कोशिस करूँगा कि उसको दूर करूँ कुछ जानकारी मैं दे देना चाहूंगा ताकि आप अगर पूछेंगे तो आसानी रहेगा उसके बाद टोटल पद जो है वो प्रात्मिक प्रात्मिक विद्याले के लिए 89493 है जिसकी अधियाचना आयोग को प्राप्थ हुई है 79,943 उसके बाद माध्यमिक विद्याले के लिए 32,916 और उसके बाद हायर सेकेंडरी के लिए 57,602 तोटल होता है एक लाख सत्तर हजार चार सो एक सट एक सट एक लाख सत्तर हजार चार सो एक सट जिस एक सट आप लोग भी टोटल कर लेंगे अब इसमें जो आहरताएं हैं वो सरकार के नियावली में दिया हुआ है और जहां जहां वो मिसिंग होगा वो सरकार के निदेश पर और सरकार के साथ आयोग की बैठक संजुक बैठक में जो निर्ने लिया जाएगा उसके अनुरूप वो होगा और वो विज्यापन के समय जब विज्यापन जब निकलेगा एक दो दिन दिन में मैं समझता हूँ कि विज्यापन भी हम लोग निकाल देंगे वैसे मैं बता दूँ मोटा मोटी तौर पर की प्रात्मिक विद्याले के लिए जो नियुनतम आरताएं होंगी वो इंटर पास प्लस सीटेट प्लस डिप्लोमा इन अलिमेंटरी एजुकेशन या बीएड अगर क्या हो तो वो होना चाहिए माध्यमिक विद्याले के लिए ग्राजुएशन प्लस स्टेट प्लस बीएड और हायर सेकंडरी के लिए पोस्ट ग्राजुएशन होना है और स्टेट और बीएड होना है डिग्री मतलब ग्राजुएशन प्लस स्टेट प्लस बीएड और इसमें जो नियमावली के हिसाब से ही जो लोग वर्स दो हजार बारा के पुर्व के जो होंगे जो नियोजित हैं उनको उनके लिए टीटी मतलब टीचर से लिएबिल्टी टेस्ट से वो उनको एक्जेम्शन है तो यह हुआ है उसके लावा फिर एज डिलाक्शेशन भी है उन लोगों के लिए वो सारा चीज नियमावली में पहले से दिया हुआ है वही चीज विग्यापन में हम दो डिपीट कर देंगे अब जो हम लोगों ने जो पाठिकरम निकाला और जो उसके लाइट में यह लोग प्रशन पूछ रहे हैं कि परिच्छा एक ही दिन में होगा एक दिन से धीक में होगा तो हम लोग आवेदन जो मांगेंगे वो इन सभी पदों के लिए एक साथ मांगेंगे एक ही आवेदन होगा मतलब कहने का है कि एक कैंडिडेट अगर वो योग्य है तो वो प्रात्मिक के साथ साथ वो हाइज स्कूल के लिए भी और हाइर सेकेंडरी स्कूल के लिए भी तिनों के लिए वो अपलाई कर सकता है एक साथ अपलाई एक साथ कर सकता है और जब हम अपलाई करने की जब हम उसको सुधा देंगे क्योंकि उसका हक भी है अगर वो योग्य है तो तीनों मे अपलाई कर सकता है तो तो सभाविक है कि हम उसको तीनों के लिए परिक्षा में उत्तिन होने के लिए भी हम उसी हिसाब से परिक्षा की तिथी को रखेंगे, ताकि अगर वो योग्य कैनिडेट है तो वो तीनों परिक्षा में अलग अलग तिथी पर भाग ले सकता है, अब हम आते हैं पाठेक्रम के बारे में पाथेक्रम या और परिच्छा की जो संगरचना है वो हम लोगों ने इस तरीके से डिसाइड किया है कि एक पत्र एक पेपर जो होगा वो qualifying nature का है और वो भाषा का भाषा का पेपर जो है वो qualifying nature का है उसमें उसको सिर्फ पास करना है उसका मेरिट में जुटेगा उसमें भाशा में दो सेक्षन रहेगा एक सेक्षन अंग्रेजी है जो सब को करना है और दूसरा सेक्षन में विकल्प है मतलब की वो हिंदी उर्दू या बंगला क्योंकि हमारे पास जो पद आये हैं प्रात्मिक में उसमें बंगला के लिए 148 पद है उर्दू के लिए 12,729 पद है बाकी जो प्रात्मिक के जो बाकी है वो सामाने मतलब हिंदी के हैं मैं आपकी जिग्याशा को जल्दी श्रांद कर दूँगा पचीस मार्क्स जो रहेगा वो और सभी एक्जाम जो हमारे हैं वो मतलब की अब्जेक्टिव टाइप के हैं मुल्टिपल च्वाइस कुश्चन्स रहेंगे और क्वालिफाइंग नेचर का जो पेपर भाशा का है उसमें अंग्रेजी पचीस रहेंगे नंबर के रहेंगे पचीस प्रस्न और हिंदी या उर्दू बंगला जो रहेगा वो पच्छतर पच्छतर का रहेगा उसमें से कोई एक चुनना है मतलब टोटल सौ नंबर के सौ प्रस्न रहेंगे और पूरे पेपर में उनको 30% मतलब कि तीस नंबर नियुनतम लाना होगा तभी वो पास करेंगे ने तो वो प्रिक्छा से प्रतियोगिता से बाहर हो जाएगा इसमें जो लोगों को जिग्यासा है कि पहला कि क्या 30% अंग संज्यूक्त रूप से उनको 30% लाना है मतलब 30 नंबर लाना है लेकिन मेरा यह मानना है कि ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई सिक्छक हो और वह सड़क पर अगर चल रहे हैं और सड़क पर जो रोट पर जो साइनेजेज रहता है वो अंग्रेजी में भी रहता है उसको ना पढ़ सके हैं हो सिख्षय क्या हुए जो राह चलते हुए इस वारी होLife की युद्धा कि भाएं हैं उसको एगर लिखा हुआ है तो उसको भी नत पढ़ सके हैं इसे क्या वह आख़े इसे, सब्सक्राइब लुए कि इसलिए हम लोग प्रश्ण के के स्टर को हम लोग इस तरह से रखें तरह कोशिच करेंगे कि हम उनको कि अंग्रेजी जरुद सरल रहेगा कठिन नहीं रहेगा मानते हैं कि यहाँ पर हिंदी भाशी प्रदेश है तो अंग्रेजी का प्रस्न कठिन नहीं रहेगा लेकिन इसका यह मतलब हुआ कि हिंदी का भी प्रस्न सरल नहीं होगा तो कि अगर हिंदी का प्रस्न भी सरल हुआ और अंग्रे जी का प्रस्म भी सरद हुआ तो सब हिंदी ही देखर करके निकल जाएंगे इसलिए थोड़ा हमलों भी दिमाग लगाएंगे और मैं चाहूंगा कि अभिर्थी भी थोड़ा थोड़ा तो अंग्रे जी भी पढ़ी लें ताकि वो शुन्ने नहों अंग्रे जी उ इसके बाद अब में पेपर होगा में पेपर टेर सुन enriched के लिए एक ही में पेपर हुआ। अगर हम हाई स्कूल के लिए जाते हैं तो उसके लिए भी एक ही में पेपर हैं और अगर हम इंटर के लिए इंटर स्कूल के लिए जाते हैं तो उसके लिए भी एक ही में पेपर है एक ही पेपर उसके बाद देना है और वो अगर कोई अभ्यर्थी अगर तीनों स्रेनी के लि मेरिट लिस्ट अलग-अलग बनेगा तो कि सब के लिए अलग-अलग वो परिक्षा है अब रही बात कि जो भी डेर सो नंबर का जो में पेपर हुआ उसका कम पोजिशन इस तरह से रहेगा कि सौन तो रहेंगे वही जो वो अपने विद्याथियों को पढ़ाते हैं उसका वो वही होगा जो अपने बच्चों को पढ़ाते हैं स्कूल में इसलिए अगर यह जिग्यासा है कि उसका हम सिलेबस में विस्तार करके दें तो मेरा यह कहना होगा है कि बिहाल इग्जामिशन बोर्ड का जो सिलेबस है बच्चों के लिए उसी को देख लें उसी को पढ़ जता है तो जो अगर परका ईंटर का है वो विशय को इंटर में जो पढ़ाई होती है एक फिजिक्स के स्टूडेंट के लिए ब्सका वही रहेगा चाप्टर कंटेंट्स वही रहेगा प्राथ्मिक जाले में भी अगर जो बच्चों को जो पढ़ाते हैं शिक्शत वो वही रहेगा कंटे वही चाप्टर्स वही रहेंगे मतलब सिलेबस का जो विस्तार डिटेल सिलेबस की जो लोग मांग कर रहे हैं वो करना जरूरत नहीं है क्योंकि अगर उसको देखना है तो अपने बिहार एजुकेशन बोर्ड का सिलेबस बच्चों के उठाकर देख ल अबिधरति होंगे उनका चैप्टर तो वही होगा बच्चों को ठाने हो लेकिन उसका स्तर जो होगा वो बच्चों वालगता थो नहीं का स्तर होगा चैप्टर तो वही हुआ जो प्राक्मिक विद्याले में जो पढ़ाते हैं लेकिन उसका जो स्तर जो होगा वो उनके जो नियुंतम द्धारित योगिता मतलब इंटर जैसे है तो उसी को ध्यान में रख करके होगा कि इंटर पास एक अभ्यर्थी स्कूल प्राक आलोग में रहेगा और उसी तरीके से अगर माले यागर प्लस टू का अगर कोई सिक्षक है अभ्यर्थी तो सभाविक है कि वो प्लस टू के विद्याथियों को पढ़ाने के लिए उसका स्तर तो उससे उचा का होना है तो फिर प्लस टू के सिक्षक के नियुंतम आरता है जो है वो पोस्ट ग्राजुएशन का है तो पोस्ट ग्राजुएशन का है तो हम लोग उसी के आलोग में कि वो इंटर के बच्चों को पढ़ाने वाले पोस्ट ग्राजुएशन अभिरती हैं तो प्रस्टनों का स्तर क्या होना है वो उसी के हिसाब से हम लोग टैक कर लेंगे तो अब इसमें इसको लेकर के जो लोगों को confusion था कि हमारा क्या रहेगा पार्टिक्रम का कैसे मतलब डीटेल क्या रहेगा तो मैंने बता दिया अब रही बात कि ये तो 100 नंबर के हुआ बागी 50 नंबर के जो रहेंगे के वो सामाने जियान जो है जेनल साइन्स करें जनल स्टेडिस कह लें वह बैसिकली जहistic पहला जो 100 नंबर का जो हुआ वह उनके नौलेज्द का लिटेस्ट होगा और बाकी जो 50 नंबर का जो होगा वो उनके इंटेलिजेंस का टेस्ट होगा मतलब कि उसे mental ability रहेगा वगरा वगरा reasoning रहेगा और इसी तरह के पिलते जुलते चीज रहेगा जो उनके कुछ हो सकता है कि सामाने तरह का जो एक किसी भी जागरूक नागरिक को या सिक्षक को थोगा बहुत ग्यान होना चाहिए सामाने ग्यान का तो वो उसी तरह का रहेगा वो बहुत ऐसा बिल्कुल नहीं रहेगा कि हम कोई जो लोग यह आशंकित हो रहे हैं कि हम SDM बना रहे हैं officer बना रहे हैं ऐसी बात नहीं है वो भी लोग सेवक ही होंगे और जो SDM जो है वो भी लोग सेवक ही होंगे और किसी भी एक लोग सेवक को एक जो सामाने ग्यान का जो अस्तर होना चाहिए इसका अस्तर उतना जागा नहीं होगा जो किस्पस्ट है लेकिन इसमें पचास नमबर जो रहेंगे वो उनके विशे ग्यान से हट करके ये उनके समाने ग्यान जो उनकी बुद्धिमत्ता का जो हम असेस करने का प्रयास करेंगे इसमें अब रही बात कि इस पूरे मामले में हम लोगों ने इस बाद शुरू से ही इस पस्ट कर दिया है कि इसमें तुक्के बाजी को हम प्रश्रे नहीं दे सकते हैं मेरा यह मानना है कि अगर कोई ऑफिसर अगर है तो वो ऑफिसर जिसे स्विल सर्विसेज का अग्जाम लेते हैं वो कोई भी विशे पढ़के आता है लेकिन वो उस विशे का उप्योग नहीं करता है अपने कारे में अगर वो मानने की फिजिक्स पढ़के आया तो सीधे वो फिजिक्स का उप्योग थोड़ी कर रहा है अपने कारे में लेकिन सिक्षक जो है वो सीधे अपने उस ज्यान का उप्योग कर रहा है अगर वो फिजिक्स पढ़के आया है या हिस्ट्री पढ़के आया है तो वो उ ज्यादा खतरनाक होगा वो बच्चों के लिए भविश्य से खिलवार वाला बात होगी इसलिए हम उनको तुक्के बाजी पर अंकुष्च शुरू सही लगाएंगे और इसलिए हम इसमें नेगटिव मार्किंग रखेंगे लेकिन अभियर्थियों को उसे घबरारा नहीं चाहिए क्योंकि आफ्टर आल जो वो पढ़ाएंगे बच्चों जो उनका अपना खुद का विश्य है जिस पर उन्होंने पढ़ाई किया है और जिस पर वो आगे काम कर रहे होंगे या काम करेंगे उसका तो उनको ग्यान होना की जरूरत नहीं होगी उनको और इस बार मतलब कंबाइन सिविल सर्विस की तुलना में सक्सेस रेशियो जिसमें जो होना है जैसे एक एक लाक सतर हजार से उपर वेकेंसी है अगर अभियर्थियों की संख्या हम मानें की छे साथ लाक अगर होंगे तो आप अनुपात कि जिसमें की काफी मारा-मारी रहता है तो इसमें उतना घबदाने की जड़रत नहीं है प्रश्न का स्तर जो होगा वो कठिन नहीं होगा लेकिन डेफनिटली वो एक तरश से बहुत हलका भी नहीं होगा वो उनके जो काम जो करेंगे जो पढ़ाएंगे उसके ही आलोक में उसका स्थर होगा तो नेगेटिव मार्किंग कितना होगा उसके बारे में जो लोग यहाँ पर पहले से जुटे हुए हैं आयोग के संबन में नेगेटिव मार्किन संबन में जानते हैं कि अगर option अगर 5 option रहेंगे अगर तो 1 by n-1 होता है formula उसके हिसाब से मतलब कि अगर 5 option है तो मतलब कि 4 सही 4 गलत प्रश्ण और 1 सही प्रश्ण मिला करके 0 होना है 5 option है तो 1 fourth हो जाएगा और अगर 4 option है तो 1 third minus हो जाएगा यह standard statistical formula रहता है और इसका निर्णा हम लोग कर देंगे और वो परिक्षा में भी उन लोग पता चल जाएगा देजिए इससे घवराने की बात बिलकुल नहीं है और हम लोग चैने का Nou लोग अब्यप की पृयप्त समय भी देंगे पढ़ाय तो उनके लिए कोई दिकत नहीं होनी चाहिए आजाएंगे इसमें अब आप लोग का अगर कोई प्रस्ट नहीं है और अनुपाद को सक्सेस का अनुपाद इतना बेहतर है मैं समझता हूं कि जो अगर थोड़े से भी जो लोग पढ़ा रहे होंगे ठीक से पढ़ा रहे होंग कि हम लोग उनको लगव टीन माग अगो फोर्टी इचाहिए नव्य दिन का है मोलोग एक साथ रोती की खा सकते हैं और सब्जी भी खा सकते हैं तो हम लोग इस सिटम्बर में आगर परिशा कर रहे हैं तो उसका इम अमत्ना थूड़ी है कि हम लोग उसके पहले परिशा प्रियाब समय देंगे और मुटा मुटी आप यह समझ के चलें कि अगस्त महिने में एक्जाम होगा अब लोग अभी कि यह एक्जाम चार दिन चार दिन चलेगा चार पेपर हो जाते हैं और चुकि हमें सब को मौका देना है प्राक्मिक के लिए और हाई स्कूल के लिए और हाई सिकंडरी के लिए भी इसलिए वो हमें समय लगे का उसमें इसलिए आप वो सरल होगा है हम दोग चाहेंगे कि जो हमारे सिक्षक हैं वो वो अपने भी मतलब सर उठा करके चलें और आपनों भी जब जाकर कि जब कभी चेक करते हैं आप बहुत पाते हैं क्यों वो मतलब एक सब्सक्राइब नहीं अपना जबीवार शनिवार तक नहीं जाने हैं तो फिर बड़ा दुखद लगए वैसी नहीं होगा बस उतने ही क्या नहीं क्योंकि उसके बाद जो अपने विशे के जो है वो अपने विशे के तो ग्याता है ही इसका सिर्मस क्या होगा सब्सक्राइब कुछ नहीं बता रहा हूं कि ये एक सामानने हो अगर माण लें कि अंग्रे जी की बात अगर करें तो कभसे कम अगर अगर अग्रेजी का अक्पार उठा यwhere को पड़तो सकें जो चार लाइन हो कोई लिखा हुआ है तो उसको समस्त हो सकें कि क्या लिखा हुआ है तो नहीं भर है यह समाने हैं वह हम उसमें उनसे सेक्सपीयर के बारे में पूछने वाले हैं सब्सक्राइब करना चारीज करता है वह समाने प्रशासन का बहुत कुराना संपलर है और सभी प्रशाण में लागू है वह इसमें भी लागू है सर आभी इंग्लीज पेपर की बात कर रहे थे तो जहां तक मेरे नजरीया है कि ग्रामीन चेत्र में बहुत कम ऐसे टीचर जो इंग्लीज बढ़ाते गुवर्मेंट उसकुल में इंग्लीज का साधन नहीं है तो लोग कैसे पढ़ेंगे और कैसे पेपर देपाएंगे देखे यह आप शार पता नहीं सुनु की नहीं थी मने बताया है कि क्या ग्रामीन चेत्रे के लोग काटना नहीं आ रहे हैं आ रहे हैं और सडकों पर आजकल पटना के सडकों पर अपडियागे कि साइने जेस में काफी अंग्लेजी में लिखे हुए जितने वाटसप जो होते हैं बहुत से वाटसप तो अंग्रेजी में भी लिखते हैं ना कोई एक अगर हम विहार के भविश्य के लिए बात कर रहा है हमारे बच्चे क्या उनकी सीमाओं से बच्चे की भी जानकारी या उनका जो ब्यान पाधित हो जाए हम उनको अंग्रेजी पढ़ाने के लिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि वाग्रेजी विश्य के वह सिक्षक नहीं पढ़ा रहा है लेकिन उनको इतनी चांकारी तो हो नहीं चाहिए ना जो अपने क्योंकि वह अगर प्रात्मी पिद्याले के लिए तो सब कुछ पढ़ा रहे हैं सब्सुना के हैं तो अलग बात है है तो ऑफिट तो इसवार हो दिया इस तowsको आकिजिए उसमादिया कहाँ सबस्के का जाण है सब्काइड आप ऑडिशाम के लाइक मैं तो इसनायम कियों सर्ण prax ऊरत मैं तो सब्सकताम करी चर्एफिक्स याया च्राकिप साया कि आप जितीनों स्टर के क्योंकि अभी में पास मद्दे विजाले के वेकर्सी नहीं आई है इस में मद्दे विजाले के वारे में नहीं बता रहा हूं अभी कुछ टैट नहीं हुआ है उसका जबाएगा तो इस समय देखा जाएगा लेकिन अभी जितने भी स्टर्ट लेवल के विजाले के सच्छों के बारे मामला है सब में देखेंगे कि अनिवारे आरता में सीटेड यह है यह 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 है ऐसी सिटी में उन परिक्षाओं में प्रस्च्छन संबंधित कैसे करें गदी जो करते हैं इसके संबंध में यह चाई डेवलप्में तुमारे में और इन चाई है तो अब पिर से कुसी चीज़ के अगर हम लेने लगें तो फिर आप पही हो कहने कि जिसमें ज़र ले रहे हैं थो नहीं परीक्षा की ज़रूत है नहीं परिच्छा की जवरत इसलिए है क्योंकि जो जो अभ्यप्थी अभ्यप्थियों की संक्यारत छे लाग है और अगर हम उसमें से एक लाग सब्तर हजार ही को हमको लेना है तो सुभावी करेंगी हम मेरिट बेस्ट ही हम सेलेक्शन प्रोसेस करेंगे अब रही बात की पेड़ागोजी जो है या चाल्ड डेवलप्मेंट को करते हैं यह ऐसा चीज है जिसके लिए वह पहले से अपना वह अपनी पात्रता पहले से प्रमाइद कर चुके हैं दूसरी बात की यह ऐसा मामला है कि वह भविशे में कि टीटी करके आई हुए है वह जब स्कूल में जब जाएंगे वहां भी और भी अनुभव ग्यान कर अभी अभी फासिल करेंगे उनका उसमें निखार आना ही है उस पर हमको एक बार जब वह जब वह जब जब टेस्ट कर चुक है उस पिन्दू पर तो दुबारा हमको उससी पिंदू पर उसके परिचा लेने का कोई मतलब नहीं है वह तो मैं पता है ना कि हिंदी औबलिक पूर्दू औबलिक बंगला देखेे प्रशन पत्र हमारा जो सट्पजेक 6 रहेगा ओ बाइवल रहे घंजपल रहा लेकिन नाच्रल सब्सक्राइआ हो आई ड़ीर्ची सब्सक्रांटिश्न प्रइपर है तो रिंड्स का है तो लिए गषरुपारा जो ब्लांग्वेज का जो विशाय का जो पेस्टे पर रहेगा वो उसी लांग्वेज का जो पैलिंग बल नहीं रहा है इसमें महिनाओं के विशेज कुण दिया गया है तो 85% मुटे दिया है 35 मार्स है तो क्या उच्छो चाप जाए लखें कि आप इस जो 90 कारा है कि देखिए जो क्वालिफाइंग जो कटॉफ है वो सरकार के द्वारा पहले से उधायत है इसमें महिनाओं के लिए अलग है सावादने के लिए अलग है वो उसका पूरा आपकों को ग्यान होगा हमारे पार्टिक्रम में ग्रूफ परसंटे लिखा होगा अब रहीवाद की सरकार ने इस बार जो नियौली जो बनाया है उसमें प्रात्मिक विज्जाले के सिच्छपों के लिए में सिच्छपों के पलपर महिलाओं के लिए आरक्शन जो है कि पचास परसंट साथ अन्यम में जो पहले से है वह सही रहा है और प्रात्मिक विज्जाले के सिच्छ में पचास परसंट आरक्शन महिलाओं के लिए सब यह जो एक्जाम के जो एक्जाम के लिए तो पहले होंगे